जीन लोगों पर धार्मिक प्रताधना होने के कारण जो भारत की सरण में आए हैं उसके लिए एक कानून है मैं मैंबुबा जी को पूछना चाहता हूँ 370 पर 1951 में ही सुप्रीम कोर्ट में अरजी हो गई थी फिर क्यों इतने समय तक आप एंजोई किये भी अब उनको अलपसंख्यों को के वॉट चाहिए एपीस्मेंट की पोलिटिक्स इसलिए आज उद्दव ठाकरे कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं जैराम रमेश कॉंग्रेस के नेता ने कहा है कि ये अनकॉंस्टिटूशनल है शशी तरूर कहते हैं कि अगर कॉंग्रेस जीत जाती है इलेक्शन या इंडिया एलाइन्स जीत जाती तो ये CAA को रिपील कर दिया जाएगा क्या कहेंगे आप देखिए उनको भी मालूम है कि इंडिया एलाइन्स सत्ता में नहीं आना है मैं आज आपके चैनल पर कहना चाहता हूँ CAA के कानून को भारती जन्ता पार्टी की सरकार लाई है नरेंद्र मोदी सरकार लाई है इसको रिपील करना असंभव है हम पूरे देश को जागरूप करेंगे और रिपील करने वालों को कहीं पर स्थान ही नहीं मिले इस स्थिती होगी और जहां तक असमवेदानिक होने का सवाल है वो आटिकल अनुच्छेद 14 का हवाला देते है वो भूल जाते है कि अनुच्छेद 14 में दो अपवाद रखे हुए है एक रिजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है और दूसरा कानून के उद्योसों के साथ लोजिकल संबंध होना चाहिए तो वो आटिकल 14 का वालोलेशन नहीं करता है इसमें रिजनेबल क्लासिफिकेशन बहुत स्पष्ट है कि जीन लोगों पर भारत के पुराने हिस्सों में आज वो विभाजन के कारण देश से कटे हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान और मंगलादेश में जीन लोगों पर धार्मिक प्रताधना होने के कारण जो भारत की सरण में आए हैं उसके लिए एक कानून है तो reasonable classification बहुत पश्ट है और इसलिए एक पूरी तरह से समवेधानिक कानून है एक और criticism है महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि ये सुप्रीम कोट में जो है उसकी सुनवाई अभी बाकी है तो इतनी जल्दबाजी क्यों देखे हर कानून को कोई सुप्रीम कोट में श्टे करेगा तो कानून का implementation नहीं होगा सुप्रीम कोट के सामने न्याय मागने के लिए जाना और सुप्रीम कोट ने श्टे देना दो अलग बात है इस कानून पर सुप्रीम कोट का कोई श्टे नहीं है चार साल से लोग गए है अभी लंबित है मगर सुप्रीम कोट ने इसके implementation पर कुछ टे नहीं दिया है मैं मेबुबा जी को पूछना चाहता हूँ 370 पर 1951 में ही सुप्रीम कोट में अरजी हो गई थी फिर क्यों इतने समय तक आप enjoy किये भई अब बताएंगे देश की जनता को जब आपके पक्स की बात होती है तब नईतिक्ता के parameters बदल जाते हैं ऐसे नहीं होता है देश का एक समविधान है परंपरा है अदालतों की परिपाटी है इसके हिसाब से देश चलता है समविधान के बारे में बात करें तो UBT जो ग्रूप है शिवसेना की वो कहते हैं कि आपकी विफल्थाओं को छुपाने के लिए मेरा उद्दव जी से request है कि कानून चाहिए या न चाहिए वो सपष्ट करो के लिए क्या उद्दव जी बोल सकते है कि कानून नहीं आना चाहिए मैं आज उनका आखवान करता हूँ देश की जनता के सामने महराश की जनता के सामने सपष्ट करे किसी ये नहीं होना चाहिए हिंदू सरनार्थियों को बहुद सरनार्थियों को नागरिक्ता नहीं मिलनी चाहिए एक बार उद्धव जी स्पष्ट करे जरा आई वस आप कर रहे हो टाइमिंग का सवाल दिखे तत्व का क्यों चर्चा नहीं करते हो आपका इशारा बालठाकरे की तरफ मेरा तो उनकी वर है बालठाकरे साब तो अब रहे नहीं वो स्पष्ट करे क्योंकि वो पहले बोलते थे पार्लामेंट में भी बोले है अब उनको अलपसंख्यों को के वोट चाहिए एपीस्मेंट की पोलिटिक्स इसलिए आज उद्धव ठाकरे कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं कर रहे हैं